पापा इतना बड़ा होटल हाँ बेटे मैंने आपसे वादा किया था ना क्लास में टोप आओगी तो बड़े होटल में खाना के लाओंगा ये शहर का सबसे बड़ा होटल है खाना खाना है पापा इतने बड़े होटल में तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे ना क्यों बेटा हम प्री में थोड़ी खाएंगे पैसे दे के खाएंगे कोई मजाक ने उड़ाएगा चलो पापा प्री में ऊ सबस्ट करे छोड़ाएंगे het लो सर जी कहिए क्या लेंगे मेरी बेटी को आपके होटल का सबसे अच्छा खाना परोस दीजिए अच्छा और आप क्या लेंगे सर मैं सिर्फ पानी लोगा वो भी बिना पैसे वाला क्यों सर आप कुछ नहीं खाएंगे नहीं मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं खुछ खाऊं मैंने अपनी वेटी से वादा किया था कि वो जिस दिन क्लास में टोप करेगी उस दिन उसे शहर के सबसे बड़े होटल में खाना खिलाऊंगा और आज इसने अपना वादा पूरा किया मैंने फिफ्ट में टोप किया है सर जी वो एक गरीब बाप और बेटी आये है तो? सर वो बाप अपनी बेटी को फर्स्ट आने पे खाना खिलाना चाहता है अच्छा पर उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो खुद भी खा पाए तो? सर मैं उन दोनों को खाना खिलाना चाहता हूं और उनका पैसा आप मेरी सेलरी में से काट लीजीगा नहीं, नहीं क्यों सर? पैसा मैं दूँ या वो दे? एक ही बात है अरे सुनिल बात पैसे के लिए तो सर और क्या बात है? दरसल मैं चाहता हूं कि उनकी खुशी को हम सेलिब्रेट करे पूरे होटल को पार्टी देंगे बिटिया ने आखिर ही मत दिखाईए टेबल से जाओ और उनको वहाँ बेटाओ वाँ, धन्यवाद सर हाँ, सुनिये आज सभी को हमारे सर जी की तरफ से इस बच्ची के फरस्ट आने के मौके पे पार्टी है आए सर, आपके लिए ये टेबल लगिए आपको और पूरे होटल के कस्टमर्स को हमारे तरफ से पार्टी है बच्ची ने टोप जो किया है अरे वाँ, चलो वेठी लो बेटा, आपके लिए और आपके दोस्तों के लिए थैंक यू अरे सुनोग कलेक्टर में डमाई है आप लोग यहां खड़े हो जाओ सारे नमस्ते नमस्ते आपने पैचाना मुझे पैचाना है क्यों नहीं, आप मारे जील्ये की कलेक्टर है नहीं, ऐसे नहीं आपको याद है, 15 साल पहले एक बच्ची आये थी आपके होटेल पे और उस बच्ची के टोप आने पे उसके पिताजी उसे खाना खिलाना चाहते थे लेकिन उनके पास पैसे नहीं थे तब आपने उनकी खुशी को शेलिब्रेट किया था और पूरे होटेल को पार्टी दी थी हाँ, ऐसा कुछ हुआ था मैं वही बच्ची हूँ अरे वाँ वीटिया, बहुत कुप तुमने तो कमाल कर दिया अरे वाँ कमाल मैंने नहीं, कमाल तो आपने कर दिया उस दिन आपने इंसानियत दिखाई और मेरा होसला बढ़ाया आपने किसी गरीब का मजाक नहीं उड़ाया उस दिन के बाद मुझे सफलता का ऐसा चसका लगा मैंने उसी दिन ठान लिया था कि मैं कुछ बनके दिखाऊंगी ये तो बढ़ी अच्छी बात है और ये आपकी अच्छाई का नतीजा है इसी लिए किसी गरीब का मजाक न उड़ाएं और उसका होसला बढ़ाएं धन्यवाद